नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आरके क्लासेस में। महात्मा गांधी और राष्ट्रीय आंदोलन में आज हम लोग करने वाले हैं भाग दो। इससे पहले पार्ट वन हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है, यदि उसे आपने नहीं देखा है तो उसे आप ज़रूर देखिए। उसका पीडीएफ जो है आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। बाकी इसको आप पढ़िए, पीडीएफ से पढ़िए, घटनाचक्र को लगाइए, सफिशियंट है, काफ़ी है। इसको पढ़ने के बाद ही जो है आप घटनाचक्र को आराम से कंप्लीट कर लेंगे, क्योंकि इसमें काफ़ी विस्तार से महत्वपूर्ण तथ्यों को लेते हुए हम लोग बात कर रहे हैं। देखिए वीडियो चूँकि इसलिए लेट इसलिए आ रही है क्योंकि तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है। शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इस तरह का एक बेल आइकन होगा, उसको ज़रूर दबा लीजिएगा। स्वराज पार्टी की बात करेंगे 1923। 1922 में कांग्रेस ने भावी रणनीति के लिए सविनय अवज्ञा जांच समिति की स्थापना की, ध्यान रखिएगा। और सविनय अवज्ञा जांच समिति के अध्यक्ष हकीम अजमल खान थे। ध्यान रखना है कि सविनय अवज्ञा जांच समिति के अध्यक्ष कौन थे? हकीम अजमल खान। कहता है कि असहयोग आंदोलन के स्थगित होने से निराश कांग्रेस में एक नई विचारधारा का जन्म हुआ, जिसके सूत्रधार मोतीलाल नेहरू व सी आर दास थे। चूँकि हम लोगों ने पढ़ा था यह असहयोग आंदोलन को चौरा चौरी घटना के बाद स्थगित गांधी जी ने कर दिया। इसके पश्चात उस समय जो आंदोलन एक चरम सीमा पर पहुंच गया था, लेकिन असहयोग आंदोलन जब स्थगित हो गया तो पुनः जो है इस तरह से आप समझें ग्राफ यूं गिर गया और इस वजह से एक नई विचारधारा का जन्म हुआ, जिसमें कि प्रमुख नेता या प्रमुख सूत्रधार कह सकते हैं मोतीलाल नेहरू व सी आर दास थे। इनका उद्देश्य क्या था? देखिए, ये चाहते थे विधानमंडल में प्रवेश करें, उसके भीतर कार्रवाई को ठप करके राष्ट्रीय आंदोलन को जारी रखें। 1922 के कांग्रेस के गया अधिवेशन में मोतीलाल नेहरू व सी आर दास ने चुनावों के माध्यम से विधानमंडल में प्रवेश का प्रस्ताव रखा था। ध्यान रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब यहाँ पर आपको कमेंट करके बताना है कि गया अधिवेशन जो 1922 में हुआ था, इसका अध्यक्ष कौन था। क्लियर है? ये चाहते थे कि विधानमंडल में हम लोग प्रवेश करें, फिर उसके भीतर कार्रवाई को ठप करें और राष्ट्रीय आंदोलन को आगे बढ़ाएं, लेकिन इस प्रस्ताव को कांग्रेस ने बहुमत के साथ अस्वीकार कर दिया था। कहता है कि अपरिवर्तनवादी, अर्थात इसमें जो प्रमुख नेता थे राजेंद्र प्रसाद, राजगोपालाचारी, सरदार पटेल, जमनालाल बजाज, ये सभी क्या थे? अपरिवर्तनवादी, अर्थात जिस तरह से आंदोलन चलते आ रहा है उसी तरह से ये चलाना चाहते थे। ये विधानमंडल में घुस करके फिर आंदोलन को ठप करना, ऐसा इनका कोई इरादा नहीं था। इसलिए ये गांधी जी की रणनीति के तहत ही कार्य करना चाहते थे और इन्होंने गांधी सेवा संघ की स्थापना की।
सरदार पटेल व व विट्ठल भाई पटेल के नेतृत्व में 1923 नागपुर में झंडा सत्याग्रह चलाया गया था। ध्यान रखिएगा, झंडा सत्याग्रह कब चलाया गया था? 1923 में। पूछा हुआ सवाल है। और ये कहाँ चलाया गया था? तो नागपुर में। बात करेंगे स्वराज पार्टी की, तो देखिए कांग्रेस के गया अधिवेशन में जो है मोतीलाल नेहरू एवं सी आर दास ने इसका प्रस्ताव किया था। कांग्रेस से इन्होंने त्यागपत्र दे दिया। बात करें इसकी स्थापना की तो 1923 इलाहाबाद में। कई जगह जनवरी भी दिखा रहता है, इसको आप जरूर एक बार कंफर्म कर लीजिएगा। 1923 इलाहाबाद। इसके अध्यक्ष की बात करें तो ये थे सी आर दास और सचिव मोतीलाल नेहरू। बात करेंगे गांधी दास समझौता का, जो कि नवंबर 1924 में संपन्न हुआ। कांग्रेस से स्वतंत्र होकर एक स्वायत्त निकाय के रूप में कार्य करेगी स्वराज पार्टी, ये समझौता का एक मुख्य सार था। कांग्रेस का बेलगांव, जो कि कर्नाटक में है, वार्षिक अधिवेशन हुआ, जिसमें कि एकमात्र अधिवेशन है जिसकी अध्यक्षता गांधी जी द्वारा की गई थी। ध्यान रखना है। 1923 विधानमंडल केंद्रीय चुनाव में स्वराज पार्टी को 101 सीट में से 42 सीटों पर जीत मिली थी। कहता है कि मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में स्वराजियों ने 1924 में संशोधन प्रस्तुत किया कि भारतीय संविधान का निर्माण भारतीय संविधान सभा द्वारा ही होना चाहिए। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। लेकिन आगे कहता है कि जून 1925 में चितरंजन दास की मृत्यु हो गई। इसके बाद जो है स्वराज पार्टी शिथिल पड़ गया और बंगाल जो है, बंगाल में जो कांग्रेस थी दो गुटों में बट गई, अनुशीलन समिति, युगांतर समूह। कहता है कि 1928 में केंद्रीय विधानमंडल में पब्लिक सेफ्टी बिल पारित किया गया। जब ये पारित हुआ तो मोतीलाल नेहरू ने पब्लिक सेफ्टी बिल को भारतीय राष्ट्रवाद पर सीधा हमला व भारतीय गुलामी का विधेयक कहा था। ध्यान रखिएगा, सवाल अगर हमसे पूछ ले कि पब्लिक सेफ्टी बिल को भारतीय गुलामी का विधेयक किसने कहा था, मोतीलाल नेहरू ने। बात करेंगे साइमन कमीशन की, तो ध्यान रखिए गठन इसका नवंबर 1927 में हुआ है। किसके द्वारा? तो भारतीय सचिव बर्कनहेड के द्वारा। ध्यान रखिएगा बर्कनहेड के द्वारा, जो कि कौन था? तो भारत का एक सचिव था, इसी ने गठन किया। इस समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बाल्डविन था, जो कि कंजर्वेटिव पार्टी के अंडर में था। अध्यक्ष की बात करें तो जॉन साइमन, कुल इसमें आठ सदस्य थे। कहता है कि सभी सदस्य जो हैं साइमन कमीशन में अंग्रेज थे और अंग्रेज होने के कारण कांग्रेस ने इसे श्वेत कमीशन भी नाम दिया। क्लियर है? लॉर्ड इरविन के सुझाव पर इसमें भारतीयों को शामिल नहीं किया गया था। बात करेंगे साइमन कमीशन को कुछ यहाँ पर समर्थन भी मिला था, जिसमें कि मोहम्मद शफ़ी मुस्लिम लीग से संबंधित हैं, मद्रास की जस्टिस पार्टी, पंजाब की यूनियनिस्ट पार्टी और बी आर अंबेडकर। इन लोगों का साइमन कमीशन को सपोर्ट था, ध्यान रखिएगा। आगे कहता है कि 3 फरवरी 1928 को साइमन कमीशन मुंबई पहुंचा। गठन देखिए अलग समय में हुआ, 27 में, अब मुंबई मतलब भारत पहुंचा है फरवरी 1928 में। कहता है कि जब ये मुंबई पहुंचा तो उसके विरोध में साइमन गो बैक के नारे लगाए गए, काले झंडे दिखाए गए। इसी के विरोध के क्रम में लाहौर में लाला लाजपत राय के नेतृत्व में एक विरोध, बड़ा विरोध हुआ, जिसमें उन पर लाठियां बरसाई गई। लाला लाजपत राय ने कहा, मेरे ऊपर किए जा रहे लाठी का प्रत्येक वार ब्रिटिश साम्राज्य के ताबूत में आखिरी कील साबित होगा। यह सवाल भी आपका पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। आगे कहता है कि इस विरोध में, विरोध प्रदर्शन के दौरान लाला लाजपत राय जो है ये घायल हो गए थे और 17 नवंबर 1928 को लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी। साइमन कमीशन ने तमाम विरोधों के बावजूद मई 1930 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत कर दी। क्या थी रिपोर्ट, देखते हैं। साइमन ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि प्रांतों में उत्तरदायी शासन स्थापित करना है, मतलब करने के लिए बात किया उसने। साथ ही कहा कि केंद्रीय शासन में किसी भी प्रकार का परिवर्तन आवश्यक नहीं है। इसके अलावा भारत में संघीय की स्थापना, गवर्नर व वायसराय को विशेष पावर दिए जाने चाहिए। तो ये सभी जो है साइमन की रिपोर्ट में मुख्य बातें थी। बात करेंगे नेहरू रिपोर्ट की, तो जब देखिए भारत में साइमन कमीशन का पुरजोर जो है ये विरोध किया गया, तो उस समय भारत का जो सचिव था बर्किनहेड, उसने भारतीयों के सामने एक चुनौती रखी। उसने कहा कि वे एक ऐसे संविधान का निर्माण करके दिखाए जो सभी भारतीयों को मान्य हो। इसी क्रम में मोतीलाल नेहरू ने, मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में सात सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया। इस कमेटी ने 10 अगस्त 1928 को अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की, जिसे हम लोग कहते हैं नेहरू रिपोर्ट।
क्या था इस रिपोर्ट में देख लीजिए। कहता है कि भारत को पूर्ण औपनिवेशिक राज्य का दर्जा, 1909 में लागू सांप्रदायिक निर्वाचन पद्धति को समाप्त करना है, संयुक्त निर्वाचन पद्धति लागू की जाए, केंद्र व राज्य में उत्तरदायी शासन की व्यवस्था हो, केंद्र में द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका का गठन किया जाए, भाषाई आधारों पर प्रांतों का गठन हो, देशी राज्यों के उत्तरदायी शासन की स्थापना के बाद ही भारत संघ में शामिल हो। आगे कहता है भारत में एक प्रतिरक्षा समिति गठित की जाए, सुप्रीम कोर्ट, यूपीएससी जैसी। सिंध को बम्बई से पृथक प्रांत बनाया जाए, धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना की जाए, मुस्लिम अल्पसंख्यक क्षेत्रों में सीटों का आरक्षण किया जाए या किया जाएगा। ये सब प्रमुख जो है नेहरू रिपोर्ट की महत्वपूर्ण बातें थी, इसे हमें जरूर से ध्यान में रखना है। आगे देखते हैं क्या कहता है। कहता है कि सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू एवं अन्य युवा नेता जो थे, ये डोमिनियन स्टेट की जगह पूर्ण स्वराज को ज़्यादा तवज्जो दे रहे थे, या इनकी ये मांग थी पूर्ण स्वराज, और इसे ही ये कांग्रेस का लक्ष्य भी बनाना चाहते थे। अंततः जो है सुभाष चंद्र बोस एवं जवाहरलाल नेहरू ने 1928 में भारतीय स्वतंत्रता लीग की स्थापना की। बहुत इंपॉर्टेंट है एक कॉम्बिनेशन नेहरू और बोस, ये कॉम्बिनेशन जल्दी हमारे दिमाग में आता नहीं है, तो ध्यान रखिए। अगर हमसे पूछ ले कि भारतीय स्वतंत्रता लीग की स्थापना किसने की थी, सुभाष चंद्र बोस एवं जवाहरलाल नेहरू। कहता है गांधी जी ने सरकार को चेतावनी दी, यदि एक वर्ष के भीतर नेहरू रिपोर्ट को स्वीकार कर डोमिनियन स्टेट का दर्जा नहीं देती है तो कांग्रेस पूर्ण स्वराज से कम किसी भी प्रस्ताव को स्वीकार नहीं करेगी। तो ये गांधी जी का चैलेंज था। आगे जब नेहरू रिपोर्ट आया तो इसमें जो भी प्रावधान किए गए, जो कि हम लोगों ने देखा, इसमें मुस्लिम लीग ने तीन संशोधन जो है प्रस्तुत किया, कहा कि ये संशोधन होने चाहिए, लेकिन सभी संशोधनों को ठुकरा दिया गया। जिसके बाद मोहम्मद अली जिन्ना ने ऑल पार्टी मुस्लिम कांग्रेस की स्थापना की और इस पार्टी ने कांग्रेस को सहयोग न करने का निर्णय लिया। जिन्ना ने चौदह सूत्री मांग रखी।
और गांधी जी ने देखिए ध्यान रखिएगा कि जिन्ना को कायदे आजम कहा था। क्लियर है? नवंबर उन्नीस सौ उनतीस में देश के प्रमुख नेताओं ने दिल्ली सम्मेलन का आयोजन किया तथा एक घोषणा पत्र जारी किया, जिसे दिल्ली घोषणा पत्र कहा गया और इस घोषणा पत्र को वायसराय इरविन ने अस्वीकार कर दिया था। उसने तो नेहरू रिपोर्ट को भी अस्वीकार कर दिया था। गांधी जी ने वैसे एक वर्ष का टाइम दिया था। बात करेंगे लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस। इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में लाहौर सम्मेलन का आयोजन हुआ। इसमें पहली बार पूर्ण स्वराज का लक्ष्य रखा गया। पहली बार पूर्ण स्वराज का लक्ष्य कब रखा गया? लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस। कई दफा पूछा गया है। तथा अर्धरात्रि को रावी नदी के तट पर तिरंगा झंडा फहराया गया। इस समय पंडित नेहरू ने भाषण दिया, मैं समाजवादी व गणतंत्रवादी हूँ। ध्यान रखिएगा, सवाल हमसे पूछा जा सकता है कि यह भाषण किसने दिया था रावी नदी के किनारे, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। 26 जनवरी 1930 को पूर्ण स्वराज दिवस के रूप में मनाया जाएगा। प्रत्येक वर्ष जो है 26 जनवरी को पूर्ण स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है, हम लोग जानते हैं। लाहौर अधिवेशन में कांग्रेस कार्यकारिणी को सविनय अवज्ञा आंदोलन भी शुरू करने का अधिकार दिया गया। बात करेंगे सविनय अवज्ञा आंदोलन के बारे में। देखिए, कहता है कि कांग्रेस का जो लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, इसी अधिवेशन में सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने की अनुमति मिली थी। गांधी जी ने इरविन के सामने ग्यारह सूत्री मांग रखी, जिसका प्रकाशन इन्होंने अपने साप्ताहिक समाचार पत्र यंग इंडिया में किया था। ध्यान रखिएगा, यंग इंडिया कैसा था? साप्ताहिक था। बात करें ग्यारह सूत्री मांगों की, तो देखिए क्या थी ये प्रमुख मांगे। कहता है, इसमें कहा गया कि सैन्य व प्रशासनिक खर्च में 50 प्रतिशत की कटौती की जाए। इसके अलावा लगान में 50 प्रतिशत की कमी हो, पूर्ण शराबबंदी, नशीली दवाओं पर रोक लगे, राजनीतिक कैदियों की रिहाई की जाए, भारतीयों को हथियार रखने की अनुमति मिले आत्मरक्षा हेतु, नमक कर समाप्त कर नमक पर सरकारी एकाधिकार को भी समाप्त किया जाए, रुपया का विनिमय दर किया जाए, तटीय यातायात रक्षा विधेयक पास हो, सीआईडी पर सार्वजनिक नियंत्रण हो, डाक आरक्षण विधेयक पास हो, रक्षात्मक शुल्क लगाए जाएं, विदेशी वस्त्र के आयात को नियंत्रित किया जाए। ये सभी प्रमुख जो है ग्यारह सूत्री मांग में शामिल थी।
इरविन ने ग्यारह सूत्रीय मांग को नहीं माना, जिसके बाद गांधी जी ने इरविन से कहा कि मैंने रोटी मांगी, मुझे पत्थर मिले, इंतजार की घड़ियां समाप्त हुई। तो ध्यान रखिएगा। बात करेंगे दांडी मार्च की। बहुत सवाल यहाँ से बनता है। 12 मार्च 1930 को ये स्टार्ट हुआ था। कहाँ से? साबरमती आश्रम से डांडी। डांडी नवसारी जिला गुजरात में, ध्यान रखिएगा। कहता है गांधी जी अपने 78 सहयोगियों के साथ रवाना हुए। इस समय कस्तूरबा गांधी, सुचेता कृपलानी, अनुसुईया बेन, सरोजिनी नायडू भी उनके साथ थी। 24 दिन की इस यात्रा में तीन सौ अंठावन किलोमीटर दूरी का सफ़र तय करके 6 अप्रैल 1930 को गांधी जी डांडी पहुँचे और इसी दिन गांधी जी ने स्वयं नमक बनाया और नमक कानून को तोड़ा। इस प्रकार सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हो गया। कहता है कि सुभाष चंद्र बोस ने इस यात्रा की तुलना नेपोलियन की एल्बा से पेरिस अभियान के साथ की थी, कंपेयर किया था सुभाष चंद्र बोस ने। सविनय अवज्ञा आंदोलन के कार्यक्रमों की बात की जाए तो देखिए इसमें क्या-क्या शामिल था। तो नमक कानून को तोड़ना, शराब व विदेशी वस्त्रों के दुकान पर धरना देना, सरकारी मशीनरी का बहिष्कार, अदालत, स्कूल, कॉलेज, सरकारी समारोह, सरकारी पद इत्यादि का त्याग कर देना, घर घर में चरखे काते जाएं, गांधी जी व स्थानीय नेताओं की गिरफ्तारी के बाद अहिंसा बनाए रखें, भू राजस्व व करों की अदायगी पर रोक लगा दी जाए। बात करें इस आंदोलन के विस्तार की तो ध्यान रखिए सी राजगोपालाचारी ने तमिलनाडु में तिरुचिरापल्ली तंजौर तट पर स्थित वेदारण्यम तक यात्रा की थी। वहीं आगे कहता है मालाबार में वाइकोम सत्याग्रह नेता के केलप्पन ने कालीकट से पेन्नार तक यात्रा की। असम के सिलहट से सत्याग्रही ने बंगाल के नोआखाली चटगांव समुद्र तट तक पहुंचकर नमक तोड़ा। पश्चिमोत्तर प्रांत में कहता है कि पश्चिमोत्तर प्रांत में गांधी जी के समर्थक खान अब्दुल गफ्फार खान ने आंदोलन किया। खान अब्दुल गफ्फार खान को गिरफ्तार करके पेशावर जेल में रखा गया था। ध्यान रखिएगा, इन्हें इनके समर्थकों ने छुड़ा लिया और उग्र आंदोलन किया। सरकार ने इस आंदोलन के दमन हेतु गढ़वाल रेजिमेंट को आदेश दिया, लेकिन इस रेजिमेंट के सैनिकों ने आंदोलनकारियों पर गोली चलाने से मना कर दिया। सवाल हमसे पूछ ले कि किस आंदोलन के दौरान गढ़वाल रेजिमेंट के सैनिकों ने आंदोलनकारियों पर गोली चलाने से मना कर दिया, तो ध्यान रखिएगा कौन सा आंदोलन है ये, सविनय अवज्ञा आंदोलन। बात करें खान अब्दुल गफ्फार खान की तो इन्हें सीमांत गांधी कहते हैं। लाल कुर्ती आंदोलन चलाया था इन्होंने पश्चिमोत्तर प्रांत में, ध्यान रखिएगा। आंदोलनकारियों ने मलंग बाबा मतलब महात्मा गांधी की जय के नारे लगाए थे और मलंग बाबा कहा था खान अब्दुल गफ्फार खान ने, ध्यान रखिएगा ये सवाल पूछा गया है मलंग बाबा। बात करेंगे मास्टर द सूर्य सेन की, तो देखिए बंगाल स्कूल में ये प्रिंसिपल थे और इन्होंने अंग्रेजों के शास्त्रागार चटगांव को लूट लिया था, ठीक है, और जलालाबाद की पहाड़ियों पर अधिकार कर स्वतंत्र सरकार की स्थापना की थी। 1934 में इन्हें मृत्युदंड दे दिया गया था, ध्यान रखिएगा, मास्टर सूर्यसेन। नेक्स्ट है धरसाना नमक सत्याग्रह, ये क्या था? तो देखिए 1930 में सरोजिनी नायडू व इमाम साहब ने वायसराय इरविन को पत्र लिखकर कारखाना लूटने की चुनौती दी। लगभग पचास हजार समर्थकों के साथ उन्होंने नमक कारखानों को लूट लिया था। अमेरिकी पत्रकार वेब मिलर ने इस घटना को लेख न्यू फ्रीमैन नामक समाचार पत्र में किया है। सवाल हमसे पूछ सकता है कि धरसना सत-, नमक सत्याग्रह से संबंधित प्रमुख नेता है, ध्यान रखिएगा सरोजिनी नायडू, इमाम साहब। नेक्स्ट है गोडिनेल्यू। नागालैंड की तेरह वर्षीय बालिका गोडिनेल्यू ने तिरंगे का अपमान करने वाले दो अंग्रेजों को मार दिया। इस बात से काफ़ी प्रभावित होकर पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इन्हें रानी की उपाधि दी थी। अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों की बात कर लें इस आंदोलन से संबंधित, तो देखिए सर्वाधिक महिला भागीदारी वाला आंदोलन था ये सविनय अवज्ञा आंदोलन। इसी आंदोलन के दौरान बिहार के लोगों ने चौकीदारी कर देने से भी मना कर दिया था। बहुत इंपॉर्टेंट, कई दफा पूछा गया, ध्यान रखिएगा। असम के छात्रों ने कनिंघम परिपत्र के विरुद्ध हड़ताल किया। ये क्या था कनिंघम परिपत्र? तो देखिए भारतीय विद्यार्थियों व अभिभावकों को अच्छे व्यवहार की गारंटी देनी पड़ती थी बाहरी अंग्रेज। कहता है 1930 में सरकार ने कांग्रेस को गैर कानूनी संस्था घोषित कर दिया। जब इस आंदोलन का प्रभाव बढ़ने लगा तो सरकार के द्वारा ये कदम उठाया गया। आंदोलन के दौरान जवाहरलाल नेहरू को गिरफ्तार करके यरवदा जेल में रखा गया था। ध्यान रखिएगा, यरवदा जेल को महात्मा गांधी ने मंदिर का संज्ञा दिया था। आगे कहता है कि गांधी जी की जब गिरफ्तारी हुई तो उसके बाद जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन का नेतृत्व अब्बास तैयब जी ने किया था। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल कई दफ़ा पूछा गया है, तो इस चीज़ को ध्यान में जरूर रखिएगा।
इसका देखिए पार्ट थर्ड में हम लोग करेंगे पूना पैक्ट या उसके बाद जो भी महत्वपूर्ण फैक्ट आए हैं, वेवेल प्लान 1942, भारत छोड़ो आंदोलन, इसको कंप्लीट करेंगे। ये तीसरे पार्ट में शायद कंप्लीट हो जाना चाहिए। जल्दी मिलेंगे अगले भाग में, तब तक सपोर्ट करते रहें, शेयर करते रहें। जय हिंद, जय भारत। लेकिन एक बात, इसको रिवाइज जरूर करें आप। Thank you very much.